Alternating current circuits में आपको तीन प्रकार के सर्किट पढ़ाए गए। कौन कौन से? एक बताया गया था आर सर्किट, एक बताया गया था एल सर्किट, एक बताया गया था सी सर्किट। एक में था जिसमें रेजिस्टेंस था, एक में था जिसमें इंडक्टर था यानी कॉइल थी, एक में था जिसमें capacitor था। और तीनों में हमने क्या किया, एक अल्टरनेटिंग सोर्स से जोड़ा और पोटेंशियल जिसको वोल्टेज कहते हैं और करंट के बीच में हमने देखा रिलेशन क्या है कि करंट वोल्टेज के बीच में कितना फेज डिफरेंस है। तो हमने कुछ चीज़ें पाई कि किसमें साथ में वोल्टेज और करंट चलता है, किसमें आगे पीछे होता है। तो इसके लिए आप करेंगे क्या कि जब आप वोल्टेज का मतलब क्या होता है, पोटेंशियल का मतलब क्या होता है, एनर्जी पर यूनिट चार्ज होता है, ठीक है। तो हमें मान के चल रहे हैं कि एनर्जी अलग अलग पार्ट अलग अलग तरीके से एब्जॉर्ब करता है, लेकिन करंट तो सेम रहती है ना। पंखा थोड़ा तेज़ कर लो, पंखा थोड़ा तेज़ कर दो। तो करंट तो सेम रहती है ना, तो हम यहाँ पर करंट को सेम रखेंगे सब में, ठीक है, और पोटेंशियल को आगे पीछे करेंगे। क्यों? अब हम एल और आर लगाएंगे और हम वोल्टेज जो है अप्लाई करेंगे, तो अलग अलग पार्ट के लिए वोल्टेज जो है चेंज हो जाएगा ना, अपने अपने हिसाब से एनर्जी एब्जॉर्ब करेगा चार्ज को फ्लो कराने में, तो हम करंट तो सेम रहेगी ना। तो हम देखो आपको याद करा रहे हैं। सबसे पहले तो वोल्टेज किसको सेम करना है, करंट को। तो करंट को इसमें से भी सेम कर दो, आर में करंट को सेम कर दो, ये करंट और ये करंट, सबको करंट को ऐसे शो करना, ठीक। अब देखिए आर माने होता है रारी। रारी नाम सुना है किसी ने? नहीं सुना? सुना है ना, बैसवारा इलाका का है रार करना। रार करना मतलब होता है छेड़ना, वो वाला छेड़ना नहीं, सड़क वाला जो भाई बहनों नहीं होता है। अब बैठे हैं तो अपने पैर मार रहे हैं, मम्मी देखो भैया कहाँ है, वहाँ पर इधर है, अब वो खिसक गई उधर तो अपना उधर खिसक गए धीरे से, वो रारी। तो रारी साथ साथ चलता है। तो रारी में क्या होता है, आ, आई के साथ वी एक साथ चलेगा, चल रहा है। एल माने होता है लड़ाका। अब आप लड़कियों को बड़ा दिक्कत है, लड़ाका क्यों कहा, लड़ाकू भी तो होता है, आप लेडीज़ का नाम ले रहे हो। लड़ाका हमेशा आगे रहता है, हमेशा हर बात में आगे है। कहीं घूर न लेना, कहीं कहाँ घूर रहे हैं, बोले यही करें घूर भी मत देना कि मतलब आगे आपने घूरा और फिर हम तो बर्दाश्त करेंगे नहीं, ठीक है। तो लड़ाका में हमेशा आगे चलता है। तो यहाँ वोल्टेज क्या होता है, करंट से 90 डिग्री आगे चलता है। सी माने होता है देखना, नहीं वो वाला सी नहीं है, सी माने होता है देखना, देखने वाला हमेशा पीछे चलता है। भीड़ खड़ी पीछे अपना खड़े हो गए। अब उसे पूछ रहे भाई साहब काहे के लिए खड़े हैं लोग, मतलब पता नहीं आपको खड़े हो जाओ, हम वो खड़े हैं, ठीक है। तो सी में वी, ये वी हमेशा 90 डिग्री पीछे चलता है। ये याद करने के लिए इस अर्थ का कोई यहाँ मतलब है नहीं, ठीक है। यानी आर सर्किट में वोल्टेज और करंट एक साथ चलते हैं, एल सर्किट में करंट के साथ वोल्टेज 90 डिग्री लीड करता है और सी सर्किट में करंट के साथ वोल्टेज लैग करता है। आपने उल्टा पढ़ा है, आपने करंट को आगे पीछे किया है, ठीक है, लेकिन मजबूरी यहाँ क्या आएगी, अब यहाँ पता चला कि रास्ते में लगा इंडक्टर और रास्ते में लगा capacitor, और आपने वोल्टेज सप्लाई क्या किया, V is equal to V naught sine omega T. तो वोल्टेज तो इतना ही सप्लाई किया आपने, लेकिन वोल्टेज बढ़ जाएगा ना यहाँ पर, अलग अलग पार्ट अलग अलग तरीके से एनर्जी एब्जॉर्ब करेंगे, ठीक है। किसी के सामने से वो बैरा निकलेगा सामान लेकर के, वेटर, बैरा ना कहिए वेटर, तो वो कहेगा no no I don't want, और कुछ और लाओ थोड़ा, ये चटनी और रख लो, ये और ला दो, क्योंकि वो चार कार्ड दे करके तीन दिन पहले से खाना बंद कर देते हैं। तो कुल मिला करके अलग अलग एनर्जी एब्जॉर्ब कर लेंगे, ठीक है। वो डिपेंड करता है इसके एल पर कि एल की वैल्यू क्या है, लेकिन करंट सब में क्या रहेगी, सेम रहेगी, क्योंकि करंट का मतलब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स या चार्ज पर, पर, पर सेकेंड, तो चार्ज तो उतना ही फ्लो होगा ना, भले देर सवेर कभी फ्लो हो, जाना तो ही है पूरे चार्ज को। तो हम करंट को सेम कर देंगे, वोल्टेज को आगे पीछे करेंगे, समझ में आई बात। तो अब हम क्या करेंगे, एलसीआर में मिक्स करने जा रहे हैं सर्किट को। अब ज़्यादा थ्योरी लिखाने की जरूरत नहीं है, ठीक है, आप ज़रा समझिएगा। देखिए L-R मतलब एल बोले तो इंडक्टर, आर बोले तो रजिस्टर। तो हमने कहा सपोज एक इंडक्टर ऑफ इंडक्टेंस एल और एक resistor of resistance R, they are connected in series, ठीक है, and they are connected to an alternating current source V is equal to V naught sine omega t. The potential difference between the ends of inductor is VL and the potential difference between the ends of the resistor is VR. Have you got this language? Only this much language is sufficient. अब हमको करना क्या क्या यहाँ पर है, एक तो हमको इसका फेजर डायग्राम बनाना है। फेजर का मतलब जो नेट वोल्टेज है ना, वो करंट के साथ लीड करेगा या लैग करेगा, वो करेगा तो कितना करेगा, और सर्किट का रेजिस्टेंस निकालना है, ठीक है। तो देखिए पहले हम फेजर डायग्राम बनाते हैं। हमने आई को तो फिक्स कर दिया, आई को हम हमेशा ऐसे ही मानेंगे क्योंकि करंट में आई सेम रहेगी ना, आई चेंज नहीं होगी। अब बताइए वी आर क्या होता है। वी आर का जो फेजर डायग्राम होता है वो कहाँ होता है, करंट के साथ चलता है, तो वी आर करंट के साथ रहेगा, और वी एल क्या रहेगा, लड़ाका सर्किट, वी एल क्या रहेगा, करंट के साथ 90 डिग्री आगे चलेगा, तो वी एल आगे चलेगा।
वी एल आगे चलेगा, ठीक है। पहले तो वी आर वी एल की वैल्यू निकाल दें। V R is equal to क्या बताया गया था, I R, और V L is equal to क्या बताया गया था, आई, और एल का रेजिस्टेंस क्या होता है, एक्सएल, तो आई एक्सएल। अब देखो वी आर और वी एल का जो रिजल्टेंट है वो वी तो है भाई, वी एल और वी आर क्या है, ये जो वोल्टेज आपने अप्लाई किया है यही तो दो पार्ट में ब्रेक हुआ है भाई। वोल्टेज बोले तो एनर्जी पर यूनिट चार्ज, यूँ कहिए आपने सर्किट को एनर्जी दे दी, कितना चार्ज फ्लो करना, लो एनर्जी लेके जाओ तुम, रास्ते में मिल गए वी एल, थोड़ी एनर्जी इन्होंने ले ली, दैट इज वी एल, और थोड़ी सी इन्होंने ले ली। अब वी क्या होगा, वी यहाँ कहीं बीच में जाएगा नहीं जाएगा वी, अगर रिजल्टेंट निकालने की कोशिश करें तो दो वेक्टर्स या दो वैल्यूज का रिजल्टेंट क्या निकलता है, इनके बीच एंगल कितना है, 90 डिग्री। तो आपने पढ़ा है ना V square is equal to V R square plus V L square, ये तो होगा। वेक्टर में आपको रिजल्टेंट ऑफ टू वेक्टर्स पढ़ाया गया एनालिटिकल मेथड 11th क्लास में, कि P and Q are two forces या two vectors and R is the resultant and theta is the angle between them, then R R square is equal to P square plus Q square plus two P Q cos theta, और यहाँ थीटा है 90 डिग्री तो कॉस 90 जीरो हो गया। अच्छा वी एल को क्या लिखेंगे आप, आई वी आर को क्या लिखेंगे, I R का स्क्वायर, और वी एल को क्या लिखेंगे, इसके पहले इसका टॉपिक क्लियर होना चाहिए, ठीक है, एल सी आर, नहीं तो समझ में कुछ नहीं आएगा, बोले नहीं आ रहा है <laughs> वो अलग की बात आ रहा है, लेकिन ये कहाँ से आ रहा है ये नहीं मालूम है। यहाँ से क्या कॉमन दिख रहा है आपको, आई स्क्वायर, तो आएगा R square plus XL square, ये है वी स्क्वायर, आई स्क्वायर को इधर ले आओ, तो V square upon I square is equal to R square plus XL square. तो जब यहाँ से वी अपान आई निकालेंगे तो आएगा under root R square plus XL square. Note करिए। तो वो फिजिक्स की भाषा में वी अपान आई क्या होता है, हैं, रेजिस्टेंस होता है। अब रेजिस्टेंस के नाम अलग अलग होते हैं, तो हम मिक्सिंग सर्किट में इसको क्या लिखेंगे, जेड, क्या लिखेंगे इसको, जेड इंडिकेट किया गया है। अंडर रूट अभी नाम लिख रहे हैं, आर स्क्वायर प्लस, और एक्सएल को क्या लिख सकते हैं, ओमेगा एल का होल स्क्वायर, ठीक है। यहाँ लिख देंगे वेयर जेड इज, इसको इम्पीडेंस कहते हैं, इम्पीडेंस Hindi में प्रतिबाधा कहा जाता है, मतलब ये बाधा उत्पन्न करता है ना, इसलिए नाम वही इनडायरेक्टली आता है, इसको प्रतिबाधा कहते हैं, ठीक है। तो ये जेड होता है। तो जेड इज इक्वल टू एक और वैल्यू लिख सकते हैं आर स्क्वायर प्लस ओमेगा को क्या लिखेंगे, टू पाई एफ एल का स्क्वायर। तो ये आपका इम्पीडेंस हो गया, ठीक है।
अब प्रैक्टिकली इस डायग्राम को देखिए, वोल्टेज करंट के पीछे चल रहा है कि आगे चल रहा है? कैसे पीछे? कौन पीछे देख रहे हो क्या करंट की? ये इनिशियल लाइन है ना, इनिशियल लाइन में इसको आगे कहा जाता है, इसको पीछे कहा जाता है। वो कहते पीछे है, कहना पीछे नहीं, बगल में ही चल रहा है। कुछ भी बोल दो। कौन बोल रहा था पीछे? तो तुम बोल रहे थे, इतनी जल्दबाजी में आंसर दे रहे हो, लगा क्या होता तो डायग्राम में दिख रहा है। तो यानी कि हमने मान लिया कि फेज डिफरेंस कितना है यहाँ पर, फाई। हम मान लेंगे कि let phi be the phase difference, phi be the phase difference, phase difference किसके किसके बीच, बिटवीन वी एंड आई। वो अंडरस्टूड है कि ये लीड कर रहा है, तो आप लिखेंगे कि voltage leads the current by phase angle phi, ठीक है, ये स्टेटमेंट लिख देंगे आप। तो आप देखिए अगर ये हम पैरेललोग्राम कंप्लीट कर दें इस प्रकार से, तो पैरेललोग्राम लगा सकते हैं इसमें। तो tan phi is equal to क्या होगा, perpendicular V L upon V R. V L बोले तो I XL, V R बोले तो I R, XL बोले तो ओमेगा एल अपान आर। ये फॉर्मूला याद रखिएगा क्योंकि यूज होंगे डायरेक्ट। तो फाई की वैल्यू क्या आएगी, tan inverse omega L upon R. तो इस प्रकार से हम फेज भी निकाल लिया और वोल्टेज भी निकाल लिया। ये हमको निकालना है कि जो आपके मिक्सिंग सर्किट्स हैं उसमें वोल्टेज और करंट के बीच में कितना फेज डिफरेंस होगा, ठीक है, और उसका जो इम्पीडेंस यानी रेजिस्टेंस कितना होगा, ठीक है। अब यहाँ सब में एक स्पेशल केस रहेगा, स्पेशल केसेस वो है कुछ नहीं, तो बोले आप लिख का रहे हो जो कुछ नहीं है। पहला, अगर सर्किट में एल ना हो, अरे एल नहीं होगा तो बन जाएगा आर सर्किट, ठीक है, तो, तो जेड की वैल्यू क्या आ जाएगी, जेड आर हो जाएगा, जेड जो है आर हो जाएगा, और फाई कितना हो जाएगा, जीरो डिग्री हो जाएगा, क्योंकि आर सर्किट में वैसे प्रैक्टिकली भी आप देख सकते हो, अगर एल को जीरो करोगे तो टेन इनवर्स जीरो जीरो होता है, ठीक है, और यहाँ पर एल जीरो हो जाएगा तो आपका आर बचेगा। दूसरा है कि अगर सर्किट मतलब एक तरीके से प्योर रेजिस्टेंस हो जाएगा, अगर आर जीरो हो जाए तो प्योर इंडक्टर हो जाएगा, तो जेड की वैल्यू क्या हो जाएगी, एक्सएल हो जाएगी, यानी ओमेगा एल हो जाएगी, और फाई कितना हो जाएगा, 90 डिग्री। तो अंडरस्टूड है ना कि जब आप दो सर्किट में से एक नहीं है तो सिंगल सर्किट आप पढ़ चुके हैं L R और सी के बारे में, नोट करिए।
क्या नाम है इसका? R C series circuit. R C मतलब एक बार आया R-C की डायमेंशन लिखिए, लड़कों याद किया R-C तिवारी। अरे मैं का बोल रहा हूँ, लड़के तब चालाक थे, टाइम नहीं याद करते थे, वो कहते थे जब टी हो तो तिवारी बोल देना। एक ने तिवारी बोला, दूसरा पकड़ गया कि टी इसकी डायमेंशन होगी, टीचर समझ ही नहीं पाया कि तिवारी क्या बोल रहे हैं। बाद में पता चला हम लोगों ने तय किया था कि जो सिंगल वाली डायमेंशन होती है उनका इस प्रकार से कोड वर्डिंग, जिससे कि टीचर को मालूम ना हो पाए। भाई लड़के भी तो आखिर गुरु जो हो तुम तो तुम्हारे तो चेला हैं वो, तो चेला का मतलब होता है अगर सही मायने में है तो गुरु का हंड्रेड परसेंट प्लस अपना दस बीस परसेंट, ठीक है, <laughs> तो एक सौ बीस परसेंट हो गया ना। देखिए तो हमने कहा सपोज एक रजिस्टर है जिसका रेजिस्टेंस आर है और एक capacitor है जिसका कैपेसिटेंस सी है, एक आर है एक सी है, और उसको एक अल्टरनेटिंग सोर्स से जोड़ दिया गया, V is equal to V naught sine omega T. देखिए जनरली बुक में ई बराबर ई नॉट होता है, वो लिखने में थोड़ा सा काफ़ी टांगे उसकी टेढ़ी करनी पड़ती है, इसलिए लिखा गया है। And the potential between the ends of the resistor is V R and the potential between the ends of the capacitor is V C, ठीक है। और I is the current, current को फिलहाल हम सर्किट में शो कर सकते हैं, वो इंस्टेंटेनियस करंट होगी, लेकिन Alternating Current को सर्किट में शो किया नहीं जाता है, ठीक है। तो V R is equal to क्या हो जाएगा, I R, और V, V C is equal to क्या हो जाएगा, आई एक्स सी, ये तो होता है ना, क्योंकि सी के केस में जो रेजिस्टेंस होता है उसको इंडिकेट किया जाता है एक्स सी, इसका नाम क्या होता है, कैपेसिटिव रिएक्टेंस, कैपेसिटिव रिएक्टेंस। अब देखो अगर हम इसका फेजर डायग्राम बनाएं तो ये करंट, अब समझ आया हमें करंट को क्यों आगे पीछे नहीं किया, क्योंकि सर्किट में करंट सेम है और वी जो है ना वो अलग-अलग सर्किट में बढ़ जाता है। क्यों बढ़ता है वो हमने बता दिया, क्योंकि we actually है क्या चीज़, energy per unit charge, charge को फ्लो कराने के लिए कितनी एनर्जी सर्किट ने सप्लाई की, यही तो होता है ना। अब, अब जानते हैं अलग-अलग पार्ट का एनर्जी एब्जॉर्प्शन अलग-अलग होता है, ठीक है। तो वी आर क्या कहाँ जाएगा, आई के साथ चलेगा, और वी सी कहाँ जाएगा, आई के साथ 90 डिग्री लैग करेगा, तो वी सी 90 डिग्री आगे पीछे जाएगा। अब सिंपल सी बात है, अगर मैं कहूँ इनका इसका रिजल्टेंट क्या होगा, तो दोनों आएगा तो दोनों के बीच में कि इधर ऊपर आ जाएगा, यहीं कहीं बीच में आएगा, तो ये आपका रिजल्टेंट हो गया वी। तो it lags behind the current by the phase angle phi, ये तो लिख लेंगे कि वोल्टेज लैग करता है, तो निकाला जाए तो V square is equal to क्या हो जाएगा, V R square plus V C square, V R बोले तो देखो, अगर पहले का आपको कंसेप्ट नहीं क्लियर है सुन लीजिएगा, तो ये I R कहाँ से आ रहा है, आई एक्स सी कहाँ से आ रहा है, ओमेगा सी कहाँ से आ रहा है, ये सब बताया जा चुका है, ठीक है, उसको पढ़ जरूर लीजिएगा। का होल स्क्वायर और वी सी क्या है, आई एक्स सी का होल स्क्वायर। यहाँ से कॉमन क्या दिख रहा है, आई स्क्वायर, तो आएगा R square plus X C square, ये इधर वी स्क्वायर चला, आई स्क्वायर इधर ले आओ, तो V square upon I square is equal to R square plus X C को क्या ले सकते हैं, वन अपान ओमेगा सी का स्क्वायर। तो जब वी अपान आई निकालोगे तो आएगा under root R square plus one upon omega C का होल स्क्वायर, ठीक है। रटना नहीं पड़ेगा, स्टेप बाय स्टेप समझ, समझ, समझ लीजिए, समझ में आ जाएगा। अब वी अपान आई को क्या कहेंगे यहाँ पर, जेड, तो जेड हो जाएगा under root R square plus one upon omega को चाहो तो टू पाई एफ सी लिख सकते हो, ठीक है। और जेड यहाँ पर क्या है, इम्पीडेंस। अब आप कहेंगे नाम नहीं चेंज किया, आप कहाँ तक नाम चेंज करेंगे, कितने नाम आप याद करोगे, ठीक है। कहने को तो कुछ भी ये दिखे, खाई कहीं बैरिकेटिंग, कुछ भी नाम दे दें तो यही ठीक है। अच्छा, voltage is lagging behind the current by phase angle phi. तो अगर हमको फाई निकालना हो तो आपको ये पैरेललोग्राम बनाना पड़ेगा, क्योंकि डायग्राम जो आपने बनाया है ना, ये triangle law of vector addition से बनाया है या पैरेललोग्राम लॉ से? ये पैरेललोग्राम लॉ से बनाया गया है। आप सोच रहे होंगे, आप कहीं पूछ न लें पैरेललोग्राम लॉ क्या होता है, कि once upon a time there was a class 11, there was a chapter vector, there was a chapter, और there was a chapter and that chapter was not in my mind and that time, और दिस टाइम तो सवाल ही नहीं उठता है, वो कब पूरी तरह उड़ गया, कैम्फर समझो उसको। तो क्या कहा गया था, if two vectors are in magnitude and direction represented by the two adjacent sides of a parallelogram drawn from a common point, then the diagonal from that point represent the that resultant. यही था ना। तो अगर हमको फाई निकालना हो तो यहाँ से tan फाई क्या निकलेगा, ये हो जाएगा VC अपान VR। VC बोले तो I X C, V R बोले तो I R, ये हो जाएगा omega C one upon omega C R. ये भी कर सकते हैं, ये डायग्राम रब कर दें, कोई ज़रूरत है नहीं अब इसकी। तो यानी कि ये आ जाएगा tan phi is equal to one upon two pi F C R. तो यहाँ से फाई निकालना होगा तो फाई निकालोगे tan inverse one upon two pi F C R. तो ये आपका L C R C circuit हो गया। सबको निकल आया ना, रेजिस्टेंस भी निकल आया, फेज भी निकल आया, ठीक है, नोट करें।
अब नेक्स्ट है L C circuit. L C series, series हैं सब जितने भी हैं। तो फंडा समझ में आ रहा होगा कि सपोज एक इंडक्टर है और एक capacitor है, they are connected in series L and C and they both are connected to an AC source V is equal to V naught sine omega t. I is the current in the circuit and the potential between the ends of the inductor is VL and between the ends of the capacitor is VC. ठीक है, तो VL is equal to क्या हो जाएगा, VL is equal to हो जाएगा I XL और VC is equal to क्या हो जाएगा, IR। ठीक है, अरे I X C R कहाँ से आ गया, I x सी। जरा इसका फेजर डायग्राम बनाते हैं। देखो ये करंट है, VL करंट के साथ 90 डिग्री लीड करता है और VC 90 डिग्री लैग करता है। अब जरा एक लफड़ा यहाँ पर है, देखो ध्यान से, VL और VC का अगर रिजल्टेंट निकालें तो VL माइनस VC भी हो सकता है और VC माइनस VL भी हो सकता है। ये जब हम न्यूमेरिकल लगाएंगे तो वहाँ तो वैल्यू दी होगी ना, VL VC क्या है, लेकिन अभी फ़िलहाल हम VL को ज़्यादा मान के चल रहे हैं। तो रिजल्टेंट कितना आएगा, ये आएगा VL माइनस VC। तो रिजल्टेंट V जो होगा तो आ जाएगा VL माइनस VC। VL की वैल्यू क्या हो जाएगी, I XL minus VC की वैल्यू क्या हो जाएगी, I X C. I से डिवाइड कर दो तो V upon I is equal to XL minus X C. V upon I क्या है, Z, और V ये बोले तो XL माइनस XL बोले तो ओमेगा L और X C one upon omega C. तो ये Z की वैल्यू आ गई। अब ये चाहो तो आप टू पाई एफ एल कर सकते हो, minus one upon two pi F C, two pi F C कर सकते हो, तो ये Z की वैल्यू आ जाएगी। ठीक है, अब ये तो आप लिख सकते हैं ना कि जो रिजल्टेंट V है ना वो करंट के साथ 90 डिग्री लीड करेगा या लैग करेगा, वो डिपेंड करता है आपके इसकी वैल्यू पे कि VL is greater than VC है या VC is greater than VL है, वो वैल्यू पे डिपेंड करता है। ठीक है, यहाँ एक स्पेशल केस आता है, ज़रा इस VL यानी कि इंडक्टर है और जो जो capacitor है इनका बिहेवियर देखिए, दोनों करंट के साथ 90 डिग्री लैग करते हैं, सॉरी लीड करते हैं या लैग करते हैं, लेकिन दोनों आपस में एक दूसरे को अपोज करते हैं। भाई डायग्राम क्या दिख रहा है कि जो VL है वो इधर जा रहा है तो VC है तो इधर जा रहा है, VL I XL होता है तो XL इधर जा रहा है, XC इधर जा रहा है, दोनों के रेजिस्टेंस का जो डायरेक्शन है वो अपोजिट है। एक स्पेशल केस आ रहा है कि अगर कुछ ऐसा हो जाए कि जेड जीरो हो जाए, यहाँ जेड जीरो हो सकता है, तो जेड जीरो होने का मतलब क्या होता है, जेड जीरो हो गया, यानी कि एक्सएल इज इक्वल टू, ये कब होगा, XL minus XC is equal to zero हो जाएगा, तो एक्सएल इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, एक्सी। ठीक है, ये दोनों आपस में अपोजिट हैं और दोनों इक्वल हो गए तो रिजल्टेंट क्या हो जाएगा, जीरो। भाई अगर कॉलेज में दो टीचर हैं, एक आपके बिल्कुल अगेंस्ट है, एक आपके बहुत फेवर में है, तो उनको आपस में लड़ा दो, नहीं ये लड़का जाएगा, इस घूमेगा केवल, अ, लड़का पढ़ेगा तो तुमको आराम है, आपस में खुद ही लड़ते रहेंगे, ये दोनों खुद ही आपस में जुत्तम लुत्तम करते रहेंगे। सर्किट के इलेक्ट्रॉनों को कोई दिक्कत नहीं है। यानी दो जो होता है ना, जो दो गैंगस्टर होते हैं अपोजिट ग्रुप के, तो पुलिस लड़ा देती है, आपस में लड़ जाओ, तो आपस में एक दूसरे को मार देते हैं, तो पुलिस आराम से फ्री हो जाती है। तो उसी प्रकार से यहाँ इलेक्ट्रॉन फ्री हो गए और यहाँ पर एक्सएल बोले तो ओमेगा एल, भाई रेजिस्टेंस जीरो हो गया ना सर्किट का, रेजिस्टेंस जीरो हो जाएगा तो करंट कितनी हो जाएगी, इन्फिनाइट, बहुत सारे इलेक्ट्रॉन जा सकते हैं। और एक्सी क्या हो जाएगा, वन अपान ओमेगा सी, तो ओमेगा की वैल्यू क्या आएगी, one upon root L C नहीं होगी। ओमेगा को क्या लिख सकते हैं आप, two pi F is equal to one by root L C, तो यहाँ से एफ की वैल्यू क्या निकलेगी, one by two pi root L C. पहुँचे, फिर इसका नामनक्लेचर किया जाए। इसको कहते हैं, इस कंडीशन को कहा जाता है इलेक्ट्रिकल रेजोनेंस कंडीशन। क्या कहते हैं, इलेक्ट्रिकल रेजोनेंस की स्पेलिंग क्या होती है, आर ई एस ओ, ठीक है, रेजोनेंस कंडीशन। और ये जो फ्रीक्वेंसी है इसको रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी कहते हैं, रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी। क्या मतलब है भाई, <clears throat> रेजोनेंस नाम सुना होगा आपने, सुना है ना रेजोनेंस। <clears throat> क्या होता है, हर एक ऑब्जेक्ट की, हर एक ऑब्जेक्ट की, चाहे ये सर्किट जो बना रहे हो ये हो, चाहे आप हो, चाहे पेड़ पौधे हो, चाहे जो हो, सबकी अपनी एक नेचुरल फ्रीक्वेंसी होती है और एक एक्सटर्नल फ्रीक्वेंसी होती है। जब कभी नेचुरल फ्रीक्वेंसी एक्सटर्नल फ्रीक्वेंसी के बराबर हो जाती है तो उस सिस्टम का जो एम्पलीट्यूड होता है वाइब्रेशन का, वो बढ़ जाता है। कहाँ पढ़ के आए हो भाई, अभी तो पढ़ाया था, यही पढ़ाया था, घट जाती, बढ़ जाता है, ठीक है। तो ये रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी क्या होती है कि इसमें एक तो सर्किट की फ्रीक्वेंसी है, ठीक है, और सर्किट की फ्रीक्वेंसी मतलब उसी फ्रीक्वेंसी से इलेक्ट्रॉन को मूव करना है सर्किट में, लेकिन सर्किट में लगे कौन है, एल और अब पता चला कि इलेक्ट्रॉन तो खूब जंप करते जा रहा है, ओ काला कौवा काट खाएगा, रास्ते में मिल गए कौन, inductor, where are you going, बना दिया अपोजिट मैग्नेटिक फील्ड, नहीं जाने देंगे, ठीक है। रास्ते में मिल गए कौन, capacitor, इधर आओ, यहाँ बैठो, पहले हमारी प्लेट भरो तब जाने देंगे, हफ्ता दो, हफ्ता वसूली करते हैं।
तो दोनों सर्किट में है, एक हफ्ता वसूली करता है अपनी सर्किट को पहले, अपनी पहले प्लेट को चार्ज करता है और दूसरा जाने नहीं देता, तो दोनों को लड़ा दिया हमने, दोनों एक दूसरे से, वो कहेगा तुम रोक नहीं सकते इनको, वो है आप बैठा नहीं सकते, आप अपना पेट नहीं बढ़ सकते, आप दोनों लड़ जाएंगे, इलेक्ट्रॉन आराम से चले जाएंगे। तो ये इलेक्ट्रिकल रेजोनेंस फ्रिक्वेंसी कहलाती है। ये अक्सर पूछी जाती है, लेकिन ध्यान रखिएगा कभी-कभी ओमेगा दिया होता है, कभी-कभी एफ दिया होता है। ओमेगा होता है एंगुलर फ्रिक्वेंसी, तो उसमें जब दी हुई हो वैल्यू हो तो उसकी यूनिट से समझ जाइएगा। कभी-कभी एंगुलर वर्ड नहीं करते, फ्रिक्वेंसी दे देते हैं, लेकिन यूनिट देते हैं रेडियन पर सेकेंड, तो हम पहचान जाते हैं ये ओमेगा दिया होगा। रेजोनेंस साउंड में आपने पढ़ा है, <clears throat> कुछ मैकेनिकल रेजोनेंस पढ़े हैं, ये इलेक्ट्रिकल रेजोनेंट है। मैकेनिकल रेजोनेंट में आपने पढ़ा होगा कि सेना जब पुल पार करती है तो अपने कदम मिला के नहीं चलती। कौन से पुल के बारे में बात हो रही है? ये ब्रिज वाला पुल नहीं होता है। जब वो कभी नदी वगैरह पार करना होता है तो उसमें प्लास्टिक के जो नहीं वो ड्रम बांध के एक पुल आर्ट से बनाया जाता है, ठीक है, तो उसका अपना एक वाइब्रेशन है। अब सैनिक वो यूपी पुलिस तो है नहीं कि सावधान विश्राम ऐसे ऐसे चला, कभी देखो कैसा परेड करते हैं, ठीक है। नहीं, महाराष्ट्र पुलिस तो बहुत एक्टिव रहती है, मैं यूपी पुलिस की बात कर रहा हूँ।
वाला जैसे बताया थे कि वो रियल वाला पुल में भी इलास्टिसिटी की वजह से।
हाँ, हो सकता है रियल। जनरली जो जो सैनिक वाला एग्जाम्पल है वो इस पुल के लिए नहीं सोच के दिया गया है, वो वहाँ के लिए दिया गया कि वो उस पुल का अपना वाइब्रेशन होता है। अब सेना चलेगी तो उसके कदमों की जो एक जैसी होगी, हाँ तो हो चुका होगा भाई। मियाँ तानसेन का नाम सुना होगा आपने, वो बताते हैं कि अपनी आवाज़ से कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे वो, तानपुरा, तो उससे जो है वो पत्थर पिघला देते थे। उसका कारण वो बहुत, वो तो साइंटिफिक रीजन है कि अगर पत्थर की जो का जो वाइब्रेशन है, का जो फ्रीक्वेंसी है, अगर आप उसी फ्रीक्वेंसी से लगातार, ठीक है, कभी पिक्चरों में देखिए हीरो कैसे बात करता है हीरोइन से, वो बहुत ना लगेगा, तो फ्रीक्वेंसी सेम कर देता है, दिल द्रवित होगा उनका <laughs> फ्रीक्वेंसी वो रेजोनेंट की फ्रीक्वेंसी हो जाती है, ठीक है। तो मियाँ तानसेन क्या करते थे, रियाज करते थे ना वो। अच्छा, अब आजकल कोई मियाँ तानसेन क्यों नहीं होता भाई? प-, एक पत्थर है, पत्थर की अपनी फ्रीक्वेंसी है, अगर आपके वाद्य यंत्र की फ्रीक्वेंसी बिल्कुल डिटो सेम हो जाए, ये अक्सर लगातार सेम रखनी पड़ेगी ना, कि ह-, हल्का सा पत्थर का वाइब्रेशन हुआ और चूर चूर हो जाएगा वो, तो धीरे धीरे वाइब्रेशन बढ़ेगा बढ़ेगा बढ़ेगा, तो जो मॉलिक्यूलर अट्रैक्शन कम होगा, कम हो, जब उसका वाइब्रेशन बढ़ जाएगा तो अट्रैक्शन कम होगा, वो पत्थर टूट जाएगा। तो लोग रियाज करते थे ना, वो आजकल के संगीतकार, अब, अब वहाँ गाना गाना है, काला कौवा काट खाएगा, अब फोन आ रहा है भैया सुअर मार मार जाएगा, एक और गाना है वो भी गाना है आपको, तो काला कौवा काट खाएगा, बाद, बाद में डीजे वाले में भी गाना है, इसके बाद सुअर मार जाएगा एक गाना है। तो अब ये सब इसमें रियाज चाहिए, कुछ नहीं होता है, केवल यहाँ उहाँ करके वो एक और गाना होता है, गाने के बाद वो ऐसे को करता है, यहाँ वहीं था पकड़ा था, ऐसा कुछ बोलता है क्या, अंग्रेजी में कौन सी भाषा बोलता है, उसे कौन से गाना कहते हैं। तो इन वाले में पत्थर नहीं पिघलता, ठीक है। दूसरी बात, <clears throat> हमारी अपनी नेचुरल फ्रिक्वेंसी है, सब बॉडी की अपनी नेचुरल फ्रिक्वेंसी है। आप गए किसी फंक्शन में, वहाँ पर बढ़िया मुकेश का गीत बज रहा है, वाजपेयी जी मस्त हो गए क्योंकि उसकी फ्रिक्वेंसी हमारी फ्रिक्वेंसी से मैच हो गए, सिंह साहब सो गए। अब दूसरे में वो बज रहा डीजे वाले बाबू जरा गाना बजा दे, अब वहाँ थिरका लाग रोग। इसका मतलब क्या होता है कि उस डीजे वाले बाबू के गाने की फ्रिक्वेंसी आपकी फ्रिक्वेंसी से मैच कर रही है। शुरुआत में पढ़ाया जाता था sound and noise, sorry music and noise. तो डेफिनेशन ये लिखाई गई थी कि द प्लीजेंट जो हमको महसूस करे उसको हम म्यूजिक कहते हैं और दूसरे को हम नॉइज़ कहते हैं। ये डेफिनेशन फिट बैठती नहीं है, क्योंकि जो प्लीजेंट आपको महसूस करती है वो हमको डिस्टर्ब करती है, और जो हमको प्लीजेंट महसूस करती है वो आपको सुला देती है। ठीक है, तो ये आपका एलसी हो गया, तो दो दो के मिक्सिंग हो गए। अब तीनों का लाएंगे, ठीक है।